नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ASHOK GOYAL और आप देख रहे हैं new mobile technical solution YouTube channel. तो दोस्तों, ये मेरे पास में मोबाइल आया, इसके अंदर क्या दिक्कत है कि जैसे हम इसको चार्जिंग के ऊपर लगाते हैं तो ये ओनली जो चार्जिंग का सिग्नल होता है वही ब्लिंक करता है और आप देखें कि स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं। इसका हम कैसे सॉल्यूशन करेंगे, तो सबसे पहले तो हम मोबाइल को ओपन कर लेते हैं। और इससे पहले दोस्तों आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, पहले आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को साथ में भी वीडियो कंप्लीट देखने के बाद में शेयर कर दीजिए दोस्तों। तो जैसा कि हमने बैक पैनल को ओपन कर लिया है, मैं एक बार चार्जिंग लगा के आपको दोबारा दिखाता हूँ। आप देख पा रहे हो जैसे मैंने चार्जिंग लगाया ओनली ये लोगो ब्लिंक कर रहा है। तो इसका हम कैसे सॉल्यूशन करेंगे, जो हमारा आगे का प्रोसेस है वो सबसे पहले तो हम इसको डीसी पावर सप्लाई के अंदर देख लेते हैं कि हमारा क्या रीडिंग ले रहा है। ये हमारी कोराड की डीसी पावर सप्लाई है, इसके अंदर हम लगा के देखेंगे। हाँ तो दोस्तों जैसे हम इसको डीसी पावर सप्लाई के अंदर लगाते हैं तो ये हमारा मोबाइल है जो बिल्कुल फुल शॉर्ट नज़र आ रहा है। तो हमारा डीसी पावर सप्लाई के अंदर तो हमारा फुल शॉर्ट नज़र आ रहा है। एक बार हम मल्टीमीटर से भी इसको चेक कर लेते हैं। एक बार हम इसको मल्टीमीटर से चेक करेंगे। हाँ तो दोस्तों ये हमारा मल्टीमीटर के अंदर भी दोस्तों बिल्कुल शॉर्ट नज़र आ रहा है मोबाइल। तो इसका हम सॉल्यूशन करने के लिए जो आगे प्रोसेस है वो हम आपको माइक्रोस्कोप के अंदर दिखाने की कोशिश करेंगे कि जिस टेक्नीशियन भाई ने हमारे पास में मोबाइल भेजा उन्होंने क्या क्या काम किया। हाँ तो दोस्तों जैसा हम बोर्ड को देख पा रहे हैं, बोर्ड की हालत को देख के तो हमें लगता है कि ये मोबाइल हमारा वाटर डैमेज मोबाइल लग रहा है हमें। और इसके ऊपर कुछ काम भी हुआ है जो कि इसकी यहाँ पे इसका चार्जिंग की O V P I C होती है, इसको निकाल कर के इन्होंने जंपर भी किया है। तो इसको हम जंपर को तो एक बार हटा देंगे और मोबाइल को एक बार क्लीनिंग करेंगे, कंप्लीट क्लीनिंग करेंगे इस सील्ड को उतार के। तो सबसे पहले हम इस सील्ड को ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले हम जो सिम ट्रे उसके ऊपर थोड़ा सिल्वर टैप लगा देते हैं। हाँ तो दोस्तों सबसे पहले तो हम इस शील्ड को ओपन कर लेंगे बिल्कुल आराम से एस के द्वारा, क्योंकि हम जल्दबाजी से कटर के द्वारा डायरेक्ट कटिंग करेंगे तो हमारा जो नीचे से जिस भाई ने इसका हाल कर रखा है तो वैसा ही हमारा हाल बिल्कुल और बेहतर हो जाएगा और इसका जो प्रिंट भी फट सकते हैं। तो हम एस के द्वारा इस शील्ड को ओपन करने की कोशिश करेंगे दोस्तों।
हाँ तो दोस्तों मैंने शील्ड को ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद में हम मोबाइल को थोड़ा क्लीनिंग करेंगे यहाँ से, क्योंकि इसका बोर्ड का हालत बहुत ही गंदा हमें नज़र आ रहा है और जितना बोर्ड गंदा होगा हमारा उतना ही बोर्ड के ऊपर काम करने का मन नहीं करेगा दोस्तों। तो सबसे पहले हम इसको अच्छे से क्लीन करेंगे बोर्ड को, और क्लीन करके जो इस भाई ने जंपर किया है ये भी शायद ठीक से नहीं कर रखा है, इस जंपर को यहाँ पर नहीं लगाना होता है, तो वो भी हम बताएंगे इसी वीडियो में कि इस जंपर को कहाँ पर लगाना है। तो आप देख पा रहे हो हमारा बोर्ड अच्छी तरह से क्लीन नज़र आ रहा होगा आपको। और इसके बाद में हम दूसरी साइड से भी चेक करेंगे कि इसकी बोर्ड का हालत क्या है। तो सबसे पहले दोस्तों हमें ये जंपर है, इसको हम हटा देंगे। जंपर को हटाने के बाद एक बार फिर से हम पीसीबी को क्लीनिंग करेंगे। क्लीन करके देखेंगे कि हम हमारी जो लाइनें हैं वो कौन-कौन सी लाइनें हैं हमारी यहाँ पे शॉर्ट नज़र आ रही है। तो सबसे पहले हम बैटरी कनेक्टर पे चेक करेंगे। जो हमारी शॉर्टिंग है वो हमारी फुल नज़र आ रही है। और तो सबसे पहले हम जो इसका बी बैट का लाइन है उस बी बैट के लाइन को चेक करेंगे। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो ये हमारी बी बैट की लाइन आ रही है, जो हमारी प्लस वाली बी बैट की लाइन है ये हमारी फुल शॉर्ट नज़र आ रही है दोस्तों। जो आपको रेड लाइन दिखाई दे रही है ना, ये हमारी फुल शॉर्ट लाइन है, फुल शॉर्ट हो रखा है। लेकिन सबसे पहले हम यहीं पे काम नहीं कर सकते क्योंकि हमारी जो भी बी बैट की लाइन है वो जहाँ जहाँ पे भी जा रही है वहाँ वहाँ पे सब जगह बोर्ड हमारा शॉर्ट मिल सकता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पावर सेक्शन को भी चेक करेंगे। हमारी जो कि पावर के नज़दीक में जितने भी कंपोनेंट्स लगे हुए हैं, इनको सबको हम एक एक करके चेक करेंगे कि हमारा यहाँ पे भी शॉर्टिंग तो नहीं है। तो दोस्तों हमें यहाँ से चेकिंग कर पा रहे हैं, हमें यहाँ पे तो कोई भी शॉर्ट नज़र नहीं आ रहा है। हमारा जो पावर सेक्शन है वो बिल्कुल लोकल नज़र आ रहा है क्योंकि हमारा यहाँ पे बिल्कुल भी शॉर्ट नहीं है। तो अब हम नेटवर्क सेक्शन की तरफ चलेंगे क्योंकि नेटवर्क सेक्शन में भी पावर जाता है दोस्तों। तो हम नेटवर्क सेक्शन की भी लाइन को चेक करेंगे हम। ये लाइन तो हमारी बिल्कुल कहीं से भी हमें शॉर्ट नज़र नहीं आ रही है दोस्तों। इसके बाद हम नेटवर्क नेटवर्क सेक्शन की तरफ चलते हैं। हाँ तो दोस्तों जैसे हम नेटवर्क सेक्शन की तरफ देखते हैं तो यहाँ भी बोर्ड का हाल बहुत ही गंदा हो रखा है और यहाँ पे डस्ट भी जमी हुई है। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम डस्ट को हटा के हम बोर्ड को थोड़ा क्लीन करेंगे।
हम बोर्ड को पहले क्लीनिंग कर लेंगे। आप किसी भी क्लीनर से क्लीन कर सकते हो। मैं यहाँ पे मैकेनिक का क्लीनर यूज़ कर रहा हूँ। तो बोर्ड क्लीन होगा तो हमारा काम करने का दोस्तों बहुत अच्छा मन करेगा दोस्तों बोर्ड पे। तो सबसे पहले हम इन्हीं कंपोनेंट्स को चेक करेंगे, क्योंकि ये भी हमारी डायरेक्ट लाइन आती है। हम इसको मल्टीमीटर से चेक करेंगे कि हमारा यहाँ पे शॉर्टिंग है या नहीं है। हाँ तो दोस्तों एक बार हम चेक कर लेते हैं कि हमारा जो कि डस्ट की वजह से कहीं शॉर्टिंग तो नहीं थी, लेकिन हमारा शॉर्टिंग अब भी है बोर्ड के अंदर। तो सबसे पहले इन कंपोनेंट्स को चेक करेंगे, जो हमारे ये कैप लगे हुए हैं इन दोनों को चेक करेंगे। हाँ तो दोस्तों ये हमारा कैप शॉर्ट बोल रहा है और ये भी, ये दोनों कैप हमारे जो कि शॉर्ट नज़र आ रहे हैं, बिल्कुल फुल शॉर्ट नज़र आ रहे हैं। तो सबसे पहले इन दोनों कंपो जो कैप लगे हुए हैं इनको हम एसएमडी के द्वारा रिमूव करेंगे और फिर चेक करेंगे कि हमारी शॉर्टिंग है या निकल गई है। इनमें देखेंगे कौन सा कैप शॉर्ट है हमारा। फ़िलहाल तो ये एक लाइन है इसलिए हमारे दोनों शॉर्ट बोल रहे हैं। तो एसएमडी के द्वारा हम दोनों को एक बार रिमूव कर देंगे। और हम इसको ही रिमूव कर देंगे। तो हाँ तो दोस्तों देख, जैसे कि आप देख पा रहे हो मैंने दोनों जो कैप लगे इनको हमने रिमूव कर दिया है। और अब एक बार हम बैटरी कनेक्टर पे देखेंगे कि हमारा शॉर्टिंग गई आया है, फ़िलहाल अभी भी शॉर्टिंग है। हाँ तो दोस्तों जैसा हम चेक कर पा रहे हैं हमारा यहाँ पे बिल्कुल भी शॉर्टिंग नज़र नहीं आ रहा है और जो हमारा रीडिंग है वो एक साइड से तो 350 हो गया है और एक साइड से सत्रह अठारह सौ ले रहा है, तो इसका मतलब हमारा मोबाइल बिल्कुल ओके हो गया है। तो सबसे पहले हम इन दोनों जो कैप है इन दोनों को ग्राउंड से अलग करके हम चेक करें कि हमारा कौन सा कैप शॉर्ट है इनमें से, क्योंकि पहले हमने इसको ग्राउंड की लाइन पे लगा रखा है तो हम इनको हटा देंगे एक बार यहाँ से। मैंने यहाँ पे इसलिए लगाए हैं क्योंकि हमारी ये कैप गुम ना हो जाए, इसलिए दोनों को हटा लेते हैं हम यहाँ से। और अब हम मल्टीमीटर के द्वारा चेक करेंगे कि हमारा कौन सा कैप शॉर्ट है। वन बाई वन हम चेक करेंगे।
इस कैप के अंदर हमारा बिल्कुल भी शॉर्टिंग नज़र नहीं आ रही है, तो इसको हम वापस लगा देंगे यहाँ पे। और अब हम दूसरे कैप को भी चेक करेंगे, इसको हम यहाँ पे लगा देंगे और अब हम इसको चेक करेंगे। ये हमारा जो कैप है हमारा दोनों साइड से भी बोल रहा है, तो इसको हम हटा देंगे और इसी वैल्यू का हम दोबारा लगा देंगे दूसरा बोर्ड से निकाल के। और अगर आप नहीं लगाओगे तो भी चलेगा, कोई इश्यू नहीं है। तो हम एस एम डी के द्वारा जो हमारा एक कैप है इसको हम लगा देंगे दोस्तों। तो हम थोड़ा सा इसको सोल्ड कर लेते हैं पेस्ट डाल के, ताकि हमारा जो कंपोनेंट है वो अच्छी तरीके से बैठ जाए। हम थोड़ा सा पेस्ट लगा लेंगे, पेस्ट लगा के एस एम डी से उस कंपोनेंट को बिठा देंगे दोस्तों। जो यहाँ पे मैं एस एम डी यूज़ कर रहा हूँ वो मेरी डी डब्ल्यू आठ सौ इकसठ है क्यूब की। हाँ तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हो मैंने कंपोनेंट्स को यहाँ पे बिठा दिया है। इसके बाद हम बोर्ड को क्लीन कर लेंगे दोस्तों, क्योंकि बोर्ड हमारा बिल्कुल हमें क्लियर नज़र आना चाहिए दोस्तों। जब भी हमारा कोई फाइंड जो फॉल्ट है वो फाइंड हो पाएगा, वरना हमारा हम फॉल्ट कोई फाइंड नहीं कर पाएंगे दोस्तों। अब हम चेक करेंगे कि हाँ दोस्तों अब हमारा मोबाइल के अंदर बिल्कुल भी शॉर्टिंग नज़र नहीं आ रहा है। और अब हमें जो कि हमारा जो चार्जिंग वाला जो कि O V P I C का जो जंपर था वो हटाया हुआ था, उसको हम जंपर को लगाएंगे। तो हम थोड़ा क्लीन कर लेते हैं इसको, हम करंट को हम बाईपास कर देंगे। बाईपास करने के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि अब हम जो एक तो ये ब्लैक कंपोनेंट दिखाई दे रहा है इससे लगा के और यहाँ पे हम जंपर कर देंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हो हम यहाँ से यहाँ पे इसको जंपर कर देंगे। तो सबसे पहले हम थोड़ा पेस्ट लगा के थोड़ा सोल्डरिंग कर लेंगे ताकि हमारा जो कि वायर है वो अच्छे तरीके अच्छे तरीके से लग जाए। थोड़ा हम पेस्ट लगा लेंगे दोनों कंपोनेंटों पे और हल्का हल्का सोल्डरिंग कर देंगे।
क्योंकि अगर हम ये जंपर नहीं लगाएंगे, जंपर भी लगा सकते हैं और हम यहाँ पे ये आईसी भी लगा सकते हैं, तो ये हमारा जो कि वोल्टेज जो, जो आवर करंट होता है उसको जो उसको लिए यूज़ होता है। और इसको हम नहीं लगाएंगे तो हमारा मोबाइल चार्जिंग नहीं होगा। मेरे पास में आईसी नहीं था, वरना मैं आईसी लगाता, क्योंकि अगर हमारा मोबाइल के अंदर अगर ओवर वोल्टेज आता है तो वो इसको यहीं पे डिटेक्ट कर लेता है। तो मेरे पास में आईसी था नहीं, इसलिए मैं यहाँ पे बाईपास ही कर रहा हूँ दोस्तों। इस वायर को हम यहाँ से कट कर लेंगे और जंपर कर देंगे। जंपर कर दिया हमने और यहाँ पे बोर्ड को हम थोड़ा दोबारा क्लीन कर लेंगे। क्लीन करके हम फिर ऑन करके देखेंगे कि हमारे मोबाइल के अंदर कोई और इश्यू तो नहीं रह गया है। ये हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से क्लीन हो गया है और जंपर भी हमने कर लिया है। तो अब हम मोबाइल को ऑन करके देखते हैं कि हमारा मोबाइल के अंदर अब लोगों की समस्या है या लोगों का समस्या का सॉल्यूशन हो गया है। अब हम ऑन करेंगे मोबाइल को। जो कि पहले हमारा मोबाइल ऑन भी नहीं हो रहा था और ओनली जो चार्जिंग लगाने पे ओनली जो चार्जिंग का लोगो आता है वही लोगो आ रहा था। हाँ तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हो हमारा मोबाइल ऑन हो गया है और ओप्पो नाम आ गया है। इसको ऑन करके हम देखेंगे कि हमारा चार्जिंग ले रहा है या नहीं ले रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा जो कि शॉर्टिंग का सोल्यूशन प्रॉब्लम था वो हमारे शॉर्टिंग यहाँ पे निकल गई है और अब मैं आपको चार्जिंग भी शो करवा देता हूँ। यहाँ पे ये हमारा मोबाइल यहाँ पे कंप्लीट ऑन हो गया है और अब हम चार्ज लगा के देखते हैं। हाँ तो दोस्तों आप देख पा रहे हो हमारा मोबाइल चार्जिंग भी होने लग गया है और जो हमारा करंट ले रहा है वो भी वन पॉइंट थ्री एम्पेयर ले रहा है, तो इसका मतलब हमारा मोबाइल अच्छी तरीके से चार्जिंग भी लेगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी आप मेरे कमेंट में करिए जरूर बताना। मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय, टेक केयर।